अलो दोस्तो मैं रंजीत आपके सामने फिर एक नए वीडियो साथ पस्ते दो गया हूं दोस्तों दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं पतलब समझने वाले हैं 3D एनिमेशन के मद्यम से कि हम लोग जो खाना खाते हैं जो भी इनर्जी के लिए उर्जाक लिए जो भी हम बाहर सारी चीट खाते हैं पेट के अंदर वह आकरी में क्या होता है कैसे पचता है उसमें किन-किन एसीडों का युगदान होता है कौन-कौन से पदार्थ होते हैं उस खाने को पचाते हैं और हमरे सरीर के कौन सा अंग जो है उन पर कारे करता है इन सारी बातों को हम समझने वाल कुछ और कंपेडिशन के दिष्टी से भी बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक है तो इसलिए इस वीडियो को पूरे लास्ट तक दिखेगा है वह चली हम लोग सुरू करते हैं हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के फंक्शन को समझने के लिए सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि हमारा शरीर जिन्दा कैसे रहता है हमारा पूरा शरीर छोटी छोटी कोशिकाओं यानी सेल्स सी मिलकर बना हुआ है और हमारे शरीर के हर सेल्स को जिन्दा रहने के लिए ऑक्सीजन की, ग्लुकोस की और कुछ न्यूट्रीशन की जरुरत होती है हमारे शेरीर के body cells को oxygen की supply हमारे फेपरे करते हैं और इहने glucose और nutrition की supply हमारा digestive system करता है हमारे शेरीर में फेपरे को द्वारा बनाएगे oxygen और digestive system के द्वारा बनाएगे glucose को body के हर cells तक पहुंचाने का कम हमारे blood में मौझूद red blood cells करते हैं हमें digestive system के function को समझने के लिए हमें हमारे खाने से मिलने वाले कुछ nutrition यानि पोशक ततों को भी समझना होगा हम जो खाना खाते हैं उस खाने को हमारा digestive system पचा कर उनसे बहुत सारे nutrition को अलग कर लेता है जैसे carbohydrate, protein, fat, starch, amino acid, fatty acid और glucose इन में से last के सिर्फ इन तीन nutrition, amino acid, fatty acid और glucose को ही हमारे blood में मौझूद red blood cells absorb यानि औफशोशित करके body के हर cells तक पहुचाते हैं तो आईए अब जानते हैं कि हम जो खाना खाते हैं उसे हमारा digestive system कैसे पचा कर उन में से amino acid, fatty acid और glucose को बनाता है हमारे digestive system यानि पाचन तंत्र में हमारे शिरीर के 6 हिस से शामिल है पहला हमारा मूँ, दूसरा इस्तमत यानि अमाशय, तीसरा liver, चौथा pancreas gland यानि अगनाशय ग्रंती, पाच्वा small intestine यानि छोटी आत, और छटा large intestine यानि बड़ी आत शामिल है हम जो खाना खाते हैं उसे पचानी के शुरुवात हमारे मूँ से ही शुरू हो जाती है, जब हम खाना खाते हैं तो उस खाने को हमारा दाथ छोटे छोटे टुक्रों में तोड़ देता है अब हमारे मूँ के अंदर मौजूद sliveri gland यानि लार गरंतिया उस खाने में sliveri gland यानि लार को छोड़ना शुरू कर देती है मूँ के अंदर खाना को पचाने का काम यही sliver करता है sliver में main तीन enzyme होते हैं जो खाना को पचाने का काम करते हैं lysogym, tylin और mucus lysogym हमारे द्वारा खाए गए खाने में मौजूद bacteria को मारने का काम करता है tylin खाने में मौजूद starch जो एक प्रकार का carbohydrate है उसे निकाल लेता है और saliva में मौजूद mucus का काम खाने को चिपचिपा बनाना है ताकि वो पेट के अंदर असानी से जा सके अब ये खाना एसोफेगस यानि ग्रास नेली से होते हुए इस्टमक तक पहुंचता है ये एसोफेगस 25 cm लंबा होता है खाना इस्टमक में पहुंचने के बाद इस्टमक इस खाने में हाइड्रोकॉलोरिक एसिट को छोड़ता है ताकि जो स्ट्रॉंग बैक्टिरिया मुँ के अंदर नहीं मर पाये थे वह अब अच्छी तरह से मर जाएं हाइड्रोकॉलोरिक एसिट की वज़े से इस्टमक में मौझूद खाना और भी छोटे छोटे तुक्रों में तूटकर पतला हो जाता है इस्टमक के अंदर एक ग्लैंड पाया जाता है जिसे गैस्ट्रिक ग्लैंड यानि जठर ग्रंथी कहते हैं ये गैस्ट्रिक ग्लैंड इस्टमक के अंदर गैस्ट्रिक जूस को छोड़ता है इस गेस्ट्रिक जूस में रैनिन और पेपसीन दो एंजाइम पाए जाते हैं रैनिन और पेपसीन का काम खाने को पचा कर उन में मौझूद प्रोटीन को निकालना है पैपसीन खाने में मौचुत प्रोटीन को अलग करके उसे तोड़कर प्रोटीन के एक स्मॉलेश्ट फॉर्म पैप्टोन में बदल देता है हम जितना ही ज्यादा खाना खाते हैं इस टमक उस खाने को पचाने के लिए उतना ही ज्यादा हाइड्रोकलोरिक एसिड छोड़ता है इसलिए जब कोई इंसान हज से ज़्यादा खाना खा लेता है तब इस टमक में ज़्यादा हाइड्रोकलोरिक एसिड रिलीज हो जाने के कारण खाना एसिडिक हो जाता है और गैस बनाने लगता है तब इसे ही हम एसिडिक कहते हैं इस problem से छुटकारा दिलाने के लिए dr. magnesium hydroxide मेंगनेशियम हाइडरोक्साइड ही होता है magnesium hydroxide चार ये प्रकृतिका होता है और हम सब ये बात जानते हैं है कि अमल और चार आपस में मिलकर निश्क्रिय हो जाते हैं इसलिए इनो पीने के तुरंद बाद ऐसे डीटी ठीक हो जाता है स्टमक में खाना चार घंटे तक रहता है चार घंटे बाद स्टमक से अधपचा खाना निकल कर अब स्मॉल इंटेस्टाइन यानी छोटी आथ में पहुंचता है इंटेस्टाइन लगवग 7 मिटर लंबा होता है स्मॉल इंटेस्टाइन में खाना पहुंचने एक बाद लीवर इसमें बाइल जूस यानी पित को छोड़ता है लीवर द्वारा छोड़ा गया बाइल जूस चारी प्रक्रितिका होता है छोटी आथ अमलिये खाने को नहीं पचा पाती है इसलिए इस टमक में हाइड्रोकलोरिक एसिट के कारण अमलिये बना हुआ खाना बाइल जूस मिक्स होने के कारण निश्क्रिय हो जाता है बाइल जूस फैट यानि वसा को भी पचाने का काम करता है स्मॉल इंटेस्टाइन में खाना पहुचने के बाद पैंक्रियास ग्लेंट इस खाने को और भी अच्छे तरीके से पचाने के लिए इसमें पैंक्रेटिक जूस को छोड़ता है इस पैंक्रेटिक जूस में तीन एंजाइम टिपसीन, एमाईलेज और लाइपेज होते है टिपसीन इस टमक में टूटे हो प्रोटीन पैपटॉन को फिर से तोरकर प्रोटीन के और भी स्मॉलेस्ट फॉर्म पैप्टाइड में बदल देता है M.I.L.H. खाने को पचाकर खाने में मौझूद कार्बोहाइडरेट को निकाल लेता है और L.I.P.H. खाने में मौझूद फैट को निकाल लेता है इस तरह से Small Intestine में खाना पूरी तरह से पच जाता है खाना पूरी तरह से पचने के बाद Small Intestine के नीचे वाले भाग में जमा हो जाता है Small Intestine के इस भाग को इलियम कहते है इलियम खाने से मिली हुए निट्रिशन को खून में घुलंशील बनाने के लिए कुछ एंजाइम को छोड़ता है जिससे प्रोटीन से टूटा हुआ पेप्टाइड अब एमीनो एसिड में बदल जाता है एमीनो एसिड प्रोटीन के सबसे छोटे यूनिट होती है इलियम के एंजाइम के कारण कर्भोहईडरेट ग्लुकोज में बदल जाता है और fat, fatty acid में बदल जाता है अब amino acid, fatty acid और glucose इन तीनों को red blood cells एब्सॉर्ब कर सकता है इलियम में finger ship के कुछ structure पाये जाते हैं इन्हें विलाई कहते हैं इन विलाई के अंदर blood vessels यानि बहुती पतली पतली खुन की नलिखाएं होती हैं जब इलियम में amino acid, glucose और fatty acid बन जाते हैं तब इन विलाई द्वारा इन्हें एब्सॉर्ब करके blood में भेज दिया जाता है अब blood में मौझूद red blood cells इन nutrition को body cells तक पहुचा देते हैं खाने में मौझूद minerals यानि खनीच पदार्तों को small intestine को तोरने की जुरत नहीं पड़ती इन्हें विलाई द्वारा direct absorb कर लिया जाता है हमारे digestive system को protein को पचाने में सबसे ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है पहले protein को तोरकर pepton बनाना पड़ता है फिर pepton को तोरकर peptide और फिर last में peptide को तोरकर amino acid बनाना करता है तब जाकर इसका absorption छोटी आद दोरा हो पाता है small intestine में पूरी तरह से पचने और absorb होने के बाद अब खाने का बचा हुआ waste material पहुंसता है large intestine यानि बड़ी आत में small intestine में खाना पूरी तरह से पचत हो जाता है पर उसमें अभी भी पानी मौझूद रहता है large intestine का काम पचेवे खाने के waste material में से पानी को शोकना है large intestine खाने के waste material में से पानी को absorb करके blood में mix कर देता है अब यह waste material rectum में जाकर इखटा हो जाता है rectum में खाना इकटा हो जाने के बाद इंसान bathroom को याद करने लगता है फिर bathroom में जाने के बाद यह waste material एनस के रास्ते हमारे शेरी से बहार निकल जाते हैं हमारे द्वारा खाये खाने को मुझ से लेकर एनस से बाहर निकलने तक 32 पीट यानि लगभग 9 मिटर तक का सफर तैय करना परता है इस तरह से हमारे पाचन तंत्र को अच्छी तरह से समझ गया होंगे ऐसा ही प्यारी प्यारी वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्रस्काइब किजिए दोस्तों को सेर किजिए और आनंद से रहिए जय हैं दोस्तों